Hello guys, what's up? I hope you are doing fine. This is me Mir Waheed and today will be the last lecture of transportation and communication. ये इसका लास्ट लेक्चर रहेगा। ऑलरेडी मैंने आपको पहले दो लेक्चर्स दिए हुए हैं, उसमें से मैंने आपको डिटेल में बताया था रोड ट्रांसपोर्ट और रेलवेज़ के बारे में बताया था। कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आपको TRANSPORT AND COMMUNICATION के रिलेटेड है, ठीक है। कुछ थोड़ा सा करंट भी है, थोड़ा सा है, जो भी होगा वो हम इसमें कर लेंगे, ठीक है। आज इसका जो है थर्ड लेक्चर है आपका TRANSPORT AND COMMUNICATION आज कंप्लीट हो जाएगा। कल मैं देखूंगा कौन सा वाला स्टार्ट करूँ मैं, आ, शायद मैं क्रॉप स्टार्ट कर लूँ, इंडिया के क्रॉप्स और जम्मू कश्मीर के क्रॉप्स उसी के साथ, ठीक है। क्योंकि क्रॉप्स में से दो क्वेश्चंस पिछली बार, एक क्वेश्चन पिछली बार पूछा गया था, इसमें माइग्रेंट्स में भी एक क्वेश्चन पूछा गया था और पंचायत में भी एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो यहाँ पर भी क्रॉप्स में से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो let us start <clears throat> without wasting time. This is me. I am presenting this uh, lecture series through WAHEED SIR'S ACADEMY, WSA Academy. So join so that you will get all the lectures over here, right? And share with your friends so that they will also get benefit out of it. So ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो so that सभी बच्चे जो हैं वो जुड़ जाएंगे, राइट? तो आगे चलते हैं। जो भी मैं आपको पढ़ाऊंगा ये मोर देन सफिशिएंट कंटेंट है, बहुत ज़्यादा इसमें मैंने ऐड किया हुआ है, जितना भी था जो भी पॉसिबल मुझे लगा कि क्या ये कवर होना चाहिए वो इसमें आपको देखने को मिलेगा। कुछ इंपॉर्टेंट हाईवेज़ जो हैं जो आपको पता होना चाहिए कौन कौन से हाईवेज़ क्या है, यहाँ से मैं बताऊंगा आपको, ये आपको याद रखना ही पड़ेगा कि कौन कौन सा हाईवे क्या है। Some of the important national highways are N H one, N H two, N H three, N H four, ये आपको याद रखना है। एन एच फाइव, सिक्स, सेवन और अप टू टेन आपको याद रखना है। मैं बताता हूँ कौन कौन सा है। क्वेश्चन आएगा कि एन एच वन कहाँ से, आपको बोलना है न्यू दिल्ली, अम्बाला, जालंधर और अमृतसर, याद रखना है। न्यू दिल्ली, अम्बाला, जालंधर और अमृतसर की कनेक्टिविटी को एन एच वन बोला जाता है। दूसरी बात करेंगे एन एच टू, दिल्ली से स्टार्ट है, दिल्ली, मथुरा, आगरा, कानपुर, इलाहाबाद, वाराणसी, कलकत्ता, याद रखना। Number second. Number third N H three, Agra, Gwalior, Nashik, Mumbai. Question पूछा जाएगा which of the following is N H one, तो वहां पर आपको एक कॉम्बिनेशन दी जाएगी, तो आपको आइडेंटिफाई करना है कौन सी कॉम्बिनेशन क्या है। ये आपको बार बार देखने से ही आपको ये याद हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट जो है एन एच फोर, जो Thane to and Chennai via Pune and Belgaum, याद रखना थाने टू थाने एंड चेन्नई है ये, याद रखो कि कहाँ से जाते हैं हम, पुणे एंड बेलगांव से, ठीक है, वाया पुणे एंड बेलगांव। उसके बाद एन एच फाइव इंपॉर्टेंट है, याद रखना, कल, कलकत्ता तो सॉरी कलकत्ता टू चेन्नई जो है एन एच फाइव की हम बात करते हैं। नेक्स्ट जो है, ठीक है, नेक्स्ट जो है that is Calcutta to Chennai. उसके बाद नेक्स्ट एन एच सिक्स जो है that is Calcutta, Calcutta to Dhule, याद रखना। Number seven is Varanasi to Kanyakumari, ये भी आपको याद रखना है। नंबर एट जो है that is N H A national highway eight, Delhi to Mumbai via Jaipur, Baroda and Ahmedabad. N H nine Mumbai to Vijayawada, याद रखना मुंबई टू विजयवाड़ा जो है एन एच नाइन, और एन एच टेन जो है <clears throat> दिल्ली टू फजिल्का, याद रखना दिल्ली टू फजिल्का जो है दैट इज़ एन एच टेन। तो ये टेन के टेन आपको याद रखना है, कौन कौन सा इंपॉर्टेंट है, इस कौन कौन सा इसमें इंपॉर्टेंट है नेशनल हाईवे जो आपको पता होना चाहिए एज ए Transportation. उसके बाद नंबर अलेवन जो है एन एच अलेवन की बात करेंगे हम, आगरा टू बीकानेर, याद रखना राजस्थान में है। उसके बाद एन एच ट्वेल्व की बात करेंगे, जबलपुर टू जयपुर की बात करेंगे। N H twenty four is Delhi to Lucknow, N H twenty seven is Ahmedabad to Varanasi, N H eight is Barauni to Lucknow, ठीक है, बरौनी टू लखनऊ। उसके बाद N H twenty nine that is Gorakhpur to Varanasi. उसके बाद N H fifty six that is Lucknow to Varanasi and N H forty four is the longest highway of India. ये आपको याद रखना है। ये कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल हाईवे जो थे, जो मैंने आपको पूरा लिस्ट दिया हुआ है, अगर आप पूरा याद कर सकते हो पूरा याद करो। जो अगर आप कोई प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख रहे हो उसमें से जिसका N H, N H national highway का पूछा जाए, पूछा गया होगा उसको आपको हंड्रेड परसेंट याद रखना है। कभी क्या होता है ना, J K S S B, J K S S C के क्वेश्चंस को कॉपी पेस्ट कर लेता है जो भी पूछा जाता है। तो अगर आप कोई भी ल्यूसेंट बुक में नेशनल हाईवेज पे कोई भी क्वेश्चन देखते हो, आप कौन सा इंपॉर्टेंट हाईवे, किसी भी नेशनल हाईवे का नाम लिया होगा वहाँ पर, तो वो आपके टिप्स पे होना चाहिए। उसके बाद जो है <clears throat> ठीक है, एक और चीज़ है जो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, एक है ये वाटरवेज, एक सेकंड रुको, रुको, हम्म ठीक है, चलो बाद में बताता हूँ मैं। <clears throat> ये हो गया, हम ऑर्डर में ही चलेंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो है दैट इज वाटर वे, जहाँ जहाँ पे जिस जिस पॉइंट में फोकस करूँगा वो पॉइंट याद रखना है। वाटर वे की बात करेंगे मतलब वाटर TRANSPORT की बात करेंगे। India has an extensive network of inland waterways in the form of rivers, canals, backwaters and creeks. India में क्या है, नेटवर्क है किसका, वाटरवेज का। वो रिवर्स हो, वो कैनाल्स के फॉर्म है, वो बैक वाटर्स के फॉर्म है और वो क्रीक्स होते हैं, ठीक है। ये एक इंडिया का नेटवर्क होता है। किसका नेटवर्क, वाटर TRANSPORT का एक नेटवर्क होता है। The waterways of the country have been divided into internal waterway and oceanic waterway. याद रखना वाटरवेज को दो टाइप्स में डिवाइड किया गया, एक है इंटरनल वाटरवे और है ओशनिक वाटरवे। यहाँ तक अभी आपको ज़्यादा फोकस नहीं करना है, बस जो मैं बताता हूँ जिस चीज़ पर फोकस करना है वो क्या है वो हमें याद रखना है। यहाँ पर ये जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो मैं अब बताने वाला हूँ। The following waterways have been declared as national waterways. ऐसा कौन सा वाटरवे है जिसको कंसिडर किया गया है, डिक्लेयर किया गया कि ये नेशनल वाटरवे है। सबसे पहले एन डब्ल्यू वन, सबसे पहले नेशनल, डब्ल्यू का मतलब वाटरवे, और वन का मतलब है नेशनल वाटर वे वन। जैसे हम लिखते हैं N H one national highway first, इसी तरीके से नेशनल वाटर वे वन होता है। तो एन डब्ल्यू वन जो होता है इलाहाबाद टू इलाहाबाद टू हल्दिया, याद रखना। कितने किलोमीटर से याद रखने की जरूरत नहीं है, बस इतना आप याद रखें एन एच वन जो है ये इलाहाबाद टू हल्दिया है। एन एच टू की बात करेंगे Sadiya to Dhubri on Brahmaputra river, याद रखना सादिया से लेकर धुबरी तक जो है that is N H two, Sadiya से लेकर धुबरी तक टू ऑन ब्रह्मपुत्र रिवर। ये कहाँ पर एन एच टू याद रखना कहाँ पर है, आपको बोला ब्रह्मपुत्रा रिवर में है। उसके बाद एन एच थ्री जो है, सॉरी एन डब्ल्यू थ्री जो है, नेशनल वाटर वे थ्री जो है, इसको ये कहाँ से कहाँ, आपको बोला कोलाम टू कोटापुरम, याद रखना कोलाम टू कोटापुरम जो है दैट इज नेक्स्ट जो मैंने आपको बताया that is Kollam to Kottapuram, ठीक है। नेक्स्ट एन डब्ल्यू फोर जो है ये काकानाडा टू माराकनम, याद रखना माराकानाम, याद रखना Kakinada, Kakinada to Marakkanam along Godavari and Krishna river. N W four जो है ये along Godavari to Krishna and Krishna river के आसपास है, याद रखना। उसके बाद एन डब्ल्यू फाइव ये इंपॉर्टेंट नेशनल वाटरवेज हैं, तो इसलिए आपको ये याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट जो है that is N W five that is Mangalagiri to Paradip, याद रखना Mangalagiri to Paradip and Talcher to Damchara along Mahanadi and Brahmani, याद रखना महानदी एंड ब्राह्मणी। उसके बाद इंपॉर्टेंट मेजर पोर्ट्स जो है जहां से क्वेश्चन आपका बनता है, ये मैंने अभी तक जो आपको बोला है ये डेटा होता है जो आपको याद रखना है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, इसमें कोई शॉर्टकट नहीं है, ये याद रखना ही रखना है। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो आपको पूरा क्या करना पड़ता है, टिप्स पे होना चाहिए, वो आपको फैक्चुअल होता है। एग्जैक्टली यहाँ पर भी यही है, यहाँ पर हमारा इसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं है किस तरीके से याद रखेंगे, बस इतना सिर्फ है आपको ये इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। अगर पूछा जाएगा आपको कि national waterway N H N N W one कहाँ से कहाँ तक, आपको इलाहाबाद हल्दी आपको पता होना चाहिए। फिर पूछा जाएगा एन एच, वहाँ पर बोला जाएगा कोलाम टू कोटापुरम जो है ये कौन सा वाटरवे, क्या ये नेशनल, क्या कौन सा वाटरवे है, फिर ऑप्शन दिया होगा N W one, N W two, N W, आपको बोलना है एन डब्ल्यू थ्री है ये। इस तरीके से आपको ये याद रखना है। इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं, ये जो पोर्ट्स मैं दिखा रहा हूँ आपको मैं कोस्ट के हिसाब से, क्योंकि डेफिनेटली आपके पास एक ईस्ट कोस्ट होता है, आपके पास एक वेस्ट कोस्ट होता है, तो आप हम क्या पढ़ेंगे, हम ईस्ट कोस्ट के हिसाब से पढ़ेंगे और वेस्ट कोस्ट के हिसाब से पढ़ेंगे कौन कौन से पोर्ट्स होते हैं हमारे पास। ठीक है, सबसे पहले वेस्ट कोस्ट की बात करेंगे, मतलब ये वाला, ठीक है, कौन सा वाला, लेफ्ट वाला। यहाँ पर जितने भी पोर्ट्स होंगे वेस्ट कोस्ट में वो हम जानेंगे। सबसे पहले टाइडल पोर्ट, इसको बोलते हैं child of partition, most important है एग्जामिनेशन के लिए, इंपॉर्टेंट बना लो, बस इतना याद रखो। वेस्ट कोस्ट में एक पोर्ट होता है जिसको बोलते हैं टाइडल पोर्ट। टाइडल पोर्ट का दूसरा नाम आप याद रखो चाइल्ड ऑफ पार्टीशन। क्वेश्चन पूछा जाएगा टाइडल पोर्ट कहाँ पर है, आपको बोलना है गुजरात में। यहाँ पूछा जाएगा गुजरात में ऐसा कौन सा पोर्ट है, ठीक है, आपको बोलना टाइडल पोर्ट। क्वेश्चन पूछा जाएगा गुजरात में टाइडल पोर्ट है, उसका दूसरा नाम क्या, आपको बोलना चाइल्ड ऑफ पार्टीशन बोला जाता है। नेक्स्ट मुंबई में देखेंगे क्योंकि सारा वेस्ट कोस्ट मुंबई गुजराती है, ठीक है। उसके बाद मुंबई की बात करेंगे, busiest and the biggest port है, याद रखना कहाँ पर है, याद रखना मुंबई के महाराष्ट्र में है, इसको फाइव स्टार लगा लो। मुंबई में एक पोर्ट है जिसको जो यहाँ पर जो कहाँ पर है आपको बोला महाराष्ट्र में, busiest and biggest port consider किया जाता है। नेक्स्ट चलो, इसमें कोई भी आप चीज़ नहीं छोड़ सकते पोर्ट्स में। उसके बाद नेक्स्ट चलेंगे जे एल नेहरू, जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू की बात करेंगे, फास्ट ग्रोइंग पोर्ट है, ये भी महाराष्ट्र में ही है, ठीक है। दो मैंने महाराष्ट्र में बोला, एक मैंने बोला मुंबई वाला, ठीक है, जो बिजिएस्ट एंड बिगेस्ट, दूसरा मैंने जे एल नेहरू, ये भी महाराष्ट्र में ही है। उसके बाद मार्मुगाओ, मार्मुगाओ जो है, ठीक है, मार्मुगाओ जो है ये नेवल बेस, ये नेवल बेस भी है, एक तो पोर्ट भी है, दूसरा नेवल बेस भी है, याद रखना इसको। ये गोवा में है, गोवा में पूछा जाता है कि गोवा में कौन सा पोर्ट है, आपको बोलना है मार्मुगाओ जो है ये कहाँ पर है, ये गोवा में है और ये नेवल बेस भी कंसिडर किया जाता है। दूसरा मैंगलुरु, मैंगलुरु की बात करेंगे <clears throat> और कोचिन की बात करेंगे, ठीक है, मैंगलुरु और कोचिन की हम यहाँ पर बात, मैंगलुरु में एक्स, मैंगलुरु एक्सपोर्ट्स खुद्रमुख, ठीक है, आयरन ओर, ठीक है, ये एक्सपोर्ट, यहाँ से हम क्या एक्सपोर्ट करते हैं आपको बोलना है एक्सपोर्ट्स खुदरमुख आयरन ओर। और मैंगलुरु कहाँ पर है आपको बोलना है कर्नाटका में है। उसके बाद कोचिन की बात करेंगे, ये एक नेचुरल हार्बर है। क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा कि कोचिन जो है ये क्या है, आपको बोलना है ये नेचुरल हार्बर है जो कि केरला में है। याद रखना ये सभी पॉइंट्स आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसिडर किए जाते हैं। सबसे ज़्यादा जो है दैट इज़ मुंबई और गुजरात वाला, ये सबसे ज़्यादा आपको याद रखना है। और ये जो कोचिन जो है ये पूछा जाता है ये कौन सा हार्बर है, आपको बोलना है ये नेचुरल हार्बर है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद हम अब किसकी तरफ आ जाएंगे, ईस्ट वाले साइड के, मतलब इन साइड्स की तरफ आ जाएंगे, जहां जहां हमें पोर्ट देखने को मिलेगा उसको हम याद रखेंगे। सबसे पहला ईस्टर्न कोस्ट में कौन सा पोर्ट होता है, आपको बता पारादीप जो होता है exports raw iron to Japan. यहाँ से इस पोर्ट से हम क्या करते हैं, रॉ आयरन को जापान को एक्सपोर्ट कर, जो हमारे पास रॉ आयरन होता है वो जापान को हम एक्सपोर्ट करते हैं। याद रखना कहाँ पर है, आपको बोलना ये उड़ीसा में है, तो यहाँ पर मैंने उड़ीसा बना लिया, ये हो गया एक। <clears throat> मैं अभी मैप पे भी दिखाऊंगा। उसके बाद सबको पता है विशाखापट्टनम, याद रखना विशाखापट्टनम को फाइव स्टार लगा लो। विशाखापट्टनम पोर्ट जो है ये डीपेस्ट पोर्ट है, ये कहाँ पर आपको बोलना ये आंध्रा में है, ये हो गया। उसके बाद हम बात करेंगे चेन्नई की बात करेंगे। चेन्नई जो होता है याद रखना तमिलनाडु में है, most modern in private hands, ठीक है, ये मॉडर्न पोर्ट कंसिडर किया जाता है। उसके बाद एनोर की बात करेंगे, ठीक है, मोस्ट मॉडर्न प्राइवेट हैंड्स, ये भी कहाँ पर है आपको बोला तमिलनाडु। तो चेन्नई में और तमिल चेन्नई चेन्नई पोर्ट जो है ये भी तमिलनाडु में क्वेश्चन पूछा गया। एनोर पोर्ट कहाँ पर है अगर ऐसा पूछा जाएगा आपको बोला तमिलनाडु में। टूटीकोरिन, ठीक है, टूटीकोरिन, टूटीकोरिन जो है साउदर्न मोस्ट में है, ये भी तमिलनाडु में है। That mean southern most port जो है आपको बोलना है आपको बोलना वो टूटीकोरिन है। पूछा गया है ये क्वेश्चन कि टूटीकोरिन कहाँ पर है, आपको नहीं साउदर्न मोस्ट पोर्ट कंसिडर किया जाता है, जो कि definitely southern most part India का तमिलनाडु ही है। उसके बाद पोर्ट ब्लेयर, आपको पता ही है पोर्ट ब्लेयर आइलैंड नेशन है, ठीक है। पोर्ट, एक सेकंड, पोर्ट ब्लेयर ये स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में, ठीक है। आपको बोले, बोला जाएगा कि पोर्ट ब्लेयर जो है ये कहाँ पर, ये पोर्ट कहाँ पर, आपको बोला अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में, और ये स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट, इसकी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, इस पोर्ट की। नेक्स्ट जो हम करने वाले हैं that is air transport. Air transport में हम आपको क्या याद रखना है, जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे वो मैं आपको बता तो बताता हूँ यहाँ पर कि क्या क्या याद रखना है। सबसे पहले J R D Tata was the first person to take a solo flight from Mumbai to Karachi in 1931। याद रखना जे आर डी टाटा ने ये पहला पर्सन था जिसने फ्लाइट ली है कहाँ से कहाँ तक, आपको बोला मुंबई से लेकर कराची तक, कब, 1931 में। जैसे मैंने रेलवे का बोला था, रेलवे का 1853 में मैंने बोला था ना, वो इंपॉर्टेंट डेट था डलहौजी का, ठीक है, जब पहले मुंबई टू थाने गया था रेल। इसी तरीके से जो एयर TRANSPORT की बात करेंगे, मतलब फर्स्ट फ्लाइट की अगर हम बात करेंगे, जिसको सोलो फ्लाइट बोलते हैं हम, कहाँ से कहाँ तक, मुंबई टू कराची, ये पूछा जाएगा पहली फ्लाइट जो है कहाँ से कहाँ तक है, आपको बोलना है मुंबई से लेकर कराची तक 1931 में किसने किया, जे आर डी टाटा ने। ये कौन सा था, ये पहला पर्सन था। क्वेश्चन पूछा गया है ऑलरेडी, इसलिए यहाँ पर ये पॉइंट है। नेक्स्ट जो है 1935 में आगे क्या हुआ फिर, द टाटा, ठीक है, airlines started its operation between Mumbai and Thiruvananthapuram and in 1937 between Mumbai and Delhi. 1935 में क्या हुआ, जो टाटा एयरलाइन जो है उसने स्टार्ट किया अपना ऑपरेशन कहाँ से कहाँ तक, मुंबई से तिरुवनंतपुरम, और ये तो हो गया 1935 में। उसके बाद 1937 में उन्होंने क्या किया, उन्होंने मुंबई से लेकर दिल्ली तक क्या किया, अपना ऑपरेशन स्टार्ट किया है। तो सबसे पहले जे आर डी टाटा ने 1931 में, फिर टाटा एयरलाइंस ने 1935 में स्टार्ट किया है ऑपरेशन कहाँ से कहाँ तक, बॉम्बे से तिरुवनंतपुरम, फिर 1937 में बॉम्बे से लेकर दिल्ली तक। उसके बाद 1953 में all the private airline companies were nationalised. Most important है कि सभी जितने भी प्राइवेट एयरलाइन जो थी उनको नेशनलाइज किया गया है। कब किया गया, याद रखना 1953 में। All the private airline companies were nationalised and Indian Railways and Air India came into existence. Existence question पूछा जाएगा कि इंडियन एयरलाइंस जो है या एयर इंडिया जो है ये कब एग्जिस्टेंस इसकी हुई है, आपको बोलना है ये 1953 में, क्योंकि उस साल क्या हुआ है, जितने भी प्राइवेट एयरलाइंस कंपनी जो थी उनको नेशनलाइज किया गया है और एयरलाइन, इंडियन एयरलाइन और एयर इंडिया जो है ये एग्जिस्ट हुआ है। इंपॉर्टेंट पॉइंट सभी हैं, इसलिए मैं यहाँ पर रिपीट कर रहा हूँ इसको, ठीक है।
एक और है that is Vayu dot limited started in 1981 as a private air carrier and later on it merged with Air India. याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस इतने ऊपर तीन पॉइंट जो है वो याद रखो, अपने नोट्स पे डाल देना और एक दो बार देख लेना, आपको याद हो जाएगा। फिर अगर वो क्वेश्चन पूछेगा किस पे, एयरलाइंस के ऊपर, एयर TRANSPORT के ऊपर, तो आप इसको हैंडल कर सकते हो, राइट। यहाँ पर जो है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर अब जो मैं बोलने वाला हूँ ये अथॉरिटी है। कौन सी authority? Air international airport authority. Question पूछ सकते हैं इस पे, याद रखो इसमें। International Airport Authority of India and National Airport Authority were merged on 1995 to form Airport Authority of India. तो एयरपोर्ट ए ए आई जिसको बोलते हैं, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को कब बनाया गया, आपको बोलना है 1995। ये इसकी फॉर्मेशन कैसे हुई है, आपको बोलना है इंटरनेशनल एयरपोर्ट अथॉरिटी जो है, ठीक है, और इंडिया की International Airport Authority of India और नेशनल एयरपोर्ट अथॉरिटी को मर्ज किया गया। जब दोनों को मर्ज किया गया है तो क्या बना, आपको बोलना airport authority of India. Question पूछा जाएगा कि Airport Authority of India was form due to the merger of, आपको बोलना है due to the merger of International Airport Authority of India and National Airport Authority. दोनों को मर्ज किया गया है 1995 में और हमें क्या मिला, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया देखने को मिला। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट था। The authority manage the civil aviation training college at Allahabad, ठीक है, and National Institute of Aviation Management and Research. ये अथॉरिटी जो है कौन सी, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इसका काम क्या आपको बोला, ये मैनेज करता है कि किसको मैनेज करता है, सिविल एविएशन, ठीक है, सिविल एविएशन ट्रेनिंग कॉलेज है इलाहाबाद में, और National Institute of Aviation Management and Research. Question पूछा जाएगा इस तरीके से कि जो सिविल एविएशन ट्रेनिंग कॉलेज ये कहाँ पर है, आपको बोला ये इलाहाबाद में है। अरे बात समझ। क्वेश्चन पूछा जाएगा जो civil training, civil aviation training college जो है इसको मैनेज कौन करता है, आपको बोलना एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, ना कि नेशनल एयरपोर्ट अथॉरिटी, ठीक है, क्योंकि आज जो है वो है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। फिर पूछा जाएगा National Institute of Aviation and Management Research at Delhi, इसको मैनेज कौन करता है, आपको बोलना एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया इसको मैनेज करता है। ये इस टाइप के क्वेश्चन आपको मिल सकता है। इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स इन इंडिया कौन कौन से हैं पता होना चाहिए कि जितने भी एयरपोर्ट्स इंडिया में हैं सभी इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स नहीं है, लेकिन कौन कौन सा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये आपको पता होना चाहिए, कहाँ कहाँ से इंटरनेशनल फ्लाइट्स निकलती है या आती है। सबसे पहले राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैदराबाद में, टिक करो इसको एग्जाम के लिए, सीधे एग्जाम के लिए इसको पॉइंट लिखो, ठीक है। कैलिकट इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है ये कैलिकट में, अभी मैंने बोला था। उसके बाद छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट मुंबई में, ठीक है, शिवाजी, ठीक है, याद रखना शिवाजी, याद रखना, ठीक है, शिवाजी मुंबई, शिवाजी ज़्यादातर मुंबई में रहता था, बस इस तरीके से ट्रिक आप याद रख सकते हो, ठीक है।
ठीक है, हाँ इस तरीके से आपको, आप जो भी कोड बना सकते हो आप बना लो। उसके बाद जो है कैम्पी गौडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बेंगलुरु में है, याद रखना है, क्योंकि ये सभी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, याद रखना है। Goa airport in Vasco da Gama city Goa में, याद रखना है, ठीक है। हिस्ट्री में जब हम पढ़ते हैं वास्को डी गामा जो आया था, ठीक है, सी, इसमें सी के थ्रू फिर पहुंच गया था, इंडिया में आ गया था, ठीक है। तो आपको पता ही है वास्को डी गामा कौन था, इसने किसको डिस्कवर किया था, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर जो है गोवा एयरपोर्ट जो है इन वास्को, एक सिटी है जिसको बोलते हैं वास्को डी गामा सिटी, कहाँ पर है, गोवा में। Netaji Subhash Chandra Bose international airport Calcutta में, फाइव स्टार लगा लो नेताजी के ऊपर, ठीक है। क्वेश्चन पूछा जाएगा नेताजी हिस्ट्री में, क्वेश्चन पूछा जाएगा नेताजी किसको बोलते हैं, आपको बोलते हैं सुभाष चंद्र बोस को। क्वेश्चन पूछा जाएगा सुभाष चंद्र बोस का दूसरा नाम क्या, आपको बोला नेताजी भी बोल सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से एयरपोर्ट के बारे में पूछा जाएगा, इसका एयरपोर्ट जो है इसके नाम पे वो कलकत्ता में है। उसके बाद तिरुवनंतपुरम इंटरनेशनल एयरपोर्ट याद रखना है, तिरुवनंतपुरम में ही है। अब ज़्यादातर ये नहीं पूछा जाएगा क्योंकि ये नाम से ही पता चलता है, इस पर ज़्यादा फोकस नहीं किया जाएगा। लोकप्रिया गोपीनाथ याद रखना, Lokpriya Gopinath international airport Guwahati, north eastern state याद रखना, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में है, गुवाहाटी में है। क्वेश्चन पूछ सकते हैं, नॉर्थ ईस्टर्न में ज़्यादातर ध्यान दिया जाता है, तो याद रखना लोकप्रिया गोपीनाथ जो है इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है ये कहाँ पर है, गुवाहाटी में है। सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात, ठीक है, पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट अहमदाबाद में है, और सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है ये अहमदाबाद में है, ये याद रखना है, ठीक है। <clears throat> I hope statue of unity शायद इसी के नाम पे ना, सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। तो ये कहाँ पर है, वो गुजरात में बनाया गया है, उसकी हाइट कितनी है उसको वो भी पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट्स थे जो आपको याद रखना है। उसके बाद इंदिरा गांधी याद रखना, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये तो सबको पता है, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली में है। चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये तो चेन्नई में है, नहीं पूछ सकते हैं बट याद पता होना चाहिए कौन कौन सा। क्वेश्चन पूछे which of the following is the is not the international airport of India, तो वहाँ पर लिस्ट दिया होगा, वहाँ पर एक ऐसा एयरपोर्ट होगा जो इंटरनेशनल नहीं होगा, लेकिन जब आपको पता है लिस्ट इंटरनेशनल को आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कौन सा इंटरनेशनल है। श्री गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट अमृतसर में, ठीक है। तो गुरु रामदास जी याद रखो, गुरु रामदास, श्री गुरु रामदास जी जो है ये अमृतसर में है, ठीक है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, रिपीट इस तरीके से करूंगा, लोकेशंस का नाम बताऊंगा मैं। हैदराबाद आपको याद रखना है, कैलिकट याद रखना है, मुंबई याद रखना है, बेंगलुरु याद रखना है, उसके बाद जो गोवा याद रखना है, गोवा याद रखना है, कोलकाता याद रखना है, तिरुवनंतपुरम याद रखना है, गुवाहाटी याद रखना है, ठीक है। अपना कोड बना लो, इनको लिखो और अपना कोड बना लो, लोग या एक कहानी के जरिए से बना लो। गुवाहाटी याद रखना है, अहमदाबाद याद रखना है, दिल्ली याद रखना है, चेन्नई याद रखना है, अमृतसर में याद रखना है। इंपॉर्टेंट सिटी जो है वहां पर ये पूछा गया है, ठीक है।
ये आपको याद रखना है, ठीक है। देखो जैसे गोल्डन क्वाड्रिलेटरल मैंने बताया था ना, अगर आपको याद होगा, मैं आपको एक ट्रिक बताऊँ। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल मैंने क्या बोला था, दिल्ली मैंने बोला था, ठीक है, चेन्नई मैंने बोला था, दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता मैंने बोला था, ठीक है। ये मैंने मैंने तीन लोग चार लोकेशंस का बताया था, लेकिन कुछ तीन लोकेशंस ऐसे हैं जहाँ पर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। दैट मीन चेन्नई में भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, याद रखना, ये हो गया। दिल्ली में भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और कलकत्ता में भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। देखो यहाँ पर कलकत्ता में भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, ठीक है। बॉम्बे में भी, दैट चारों की चार हैं। दैट मीन जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल आपको याद रखना है, ये आपने गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, ये दिल्ली लिखा आपने, ये मुंबई लिखा आपने, ये चेन्नई लिखा आपने, और ये लिखा आपने कलकत्ता लिखा। इन चारों के चार जो भी गोल्डन क्वाड्रिलेटरल के अंदर आ जाते, चारों के चार में क्या है, इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। अब याद रखना मुंबई में शिवाजी था, ठीक है, और कोलकाता में कौन था, नेताजी। शिवाजी मुंबई में था, कोलकाता इसके अपोजिट में कौन बैठा था, ये चेस खेल रहे थे, अपोजिट बैठे हुए थे, या कैरम खेल रहे थे, कैरम खेल रहे थे। तो शिवाजी एक साइड से था, लेफ्ट साइड से था, और राइट साइड से कौन था, राइट साइड से था सुभाष चंद्र बोस। तो कलकत्ता की बात कर रहा हूँ मैं, सुभाष चंद्र बोस। फिर ऊपर नीचे की बात करेंगे, कौन सा है ऊपर, ऊपर जो है दिल्ली की बात करेंगे, दिल्ली जो है इंदिरा गांधी बैठी थी खुद, और नीचे साउथ में की बात करेंगे तो यहाँ पर कौन था, चेन्नई, तो चेन्नई होता है। तो चार तो आपको हो गए वैसे भी याद, अब आप नहीं भूल जाओगे, ठीक है। <clears throat> कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है, याद रखना। Major sea ports in India, India has thirteen major sea ports, याद रखना, and two hundred notified minor and intermediate ports that handle a huge volume of traffic. India में कितने जो हैं सी पोर्ट्स हैं मेजर, आपको बोलना ट्वेल्व मेजर सी पोर्ट्स हैं, टू हंड्रेड नोटिफाइड माइनर पोर्ट्स हैं, और कुछ इंटरमीडिएट पोर्ट्स भी कंसिडर किया जाता है जो कि ह्यूज वॉल्यूम ऑफ ट्रैफिक को क्या करते हैं, हैंडल करते हैं। Ports play a very important role, central role in the development of the nation. Ports का रोल क्या था, इंपॉर्टेंस एक्चुअली पोर्ट्स की बता रहे हैं। पोर्ट्स का मेन रोल ये रहता है कि ये इस नेशन की एक डेवलपमेंट में इसका इंपॉर्टेंट रोल रहता है। Cost, capacity and easiness of transportation via ports are most effective compare to other modes of available. जो भी हमारे पास रेलवे हैं, जो भी हमारे पास हाईवेज के ज़रिए से मतलब रोड TRANSPORT है, या हमारे पास वाटरवेज हैं, ठीक है, और जितने भी हैं उसमें से जो पोर्ट्स जो हैं इसको मोस्ट इफेक्टिव कंसिडर, क्वेश्चन पूछा जाएगा सबसे मोस्ट इफेक्टिव TRANSPORTATION किसको कंसिडर किया जाता है, आपको बोलना वो होता है वाटरवेज, मतलब वो पोर्ट्स होता है। About 95% by volume and 70% by the value of India's total international trade are carried through maritime transportation. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल ट्रेड हम किस ज़रिए से करते हैं, किस किस कम किस TRANSPORTATION से करते हैं, किस ट्रांसपोर्ट सिस्टम से करते हैं, आपको बोलना है तो जो हमारे पास 95% वॉल्यूम और 75% जो इंटरनेशनल ट्रेड जो है वो हम मैरीटाइम TRANSPORTATION करते हैं। याद रखना वाटरवे के ज़रिए से करते हैं मैरीटाइम TRANSPORTATION। ये क्वेश्चन पूछा गया है सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल ट्रेड हम किस TRANSPORTATION से करते हैं, आपको बोलना मैरीटाइम TRANSPORT। इसको फाइव स्टार लगा लो मैरीटाइम TRANSPORTATION।
करंटली अब देखो करंट अफेयर, करंट अफेयर इसमें क्या है टोटल याद रखना आपको major sea ports in India, याद रखो major sea ports, major sea ports currently there are total 13 major sea ports in India currently among which 12 are government controlled. Question पूछा जाएगा टोटल सी पोर्ट्स कितने हैं, आपको बोलना है मेजर सी पोर्ट्स टोटल जो है वो 13 है, उसमें से 13 में से 12 जो है, 13 में से 12 जो है वो क्या है आपको बोलना है वो गवर्नमेंट कंट्रोल्ड है, और 1 जो है याद रखना वो क्या है वो कोऑपरेटिव है, वो कोऑपरेटिव के पास है, ठीक है, वो कोऑपरेट 1 है, याद रखना। मैंने बोला टोटल मेजर पोर्ट 13 है, उसमें से 12 अलग है और 1 अलग है। 12 जो है ये गवर्नमेंट कंट्रोल्ड है, 1 जो है ये कोऑपरेट है, ठीक है। और ये इसका नाम क्या आपको बोला एनोर पोर्ट जो कि चेन्नई में है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको याद रखना है। These are located in 9 coastal Indian states. ये 13 पोर्ट्स जो हैं, जो भी जितने भी पोर्ट्स हैं आपके पास मेजर पोर्ट्स, ये 9 कोस्टल इंडियन स्टेट्स में है। मतलब ये है कि गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्रा, उड़ीसा एंड वेस्ट बंगाल। स्टेट्स का याद नाम ये रखना, कोस्टल स्टेट्स का नाम याद रखना, बस ये इतना याद रखना कितने हैं आपको बोलना है 9 है। मेजर पोर्ट्स कितने हैं आपको बोलना है 13 है, उसमें से 12 जो है गवर्नमेंट कंट्रोल्ड है और 1 जो है वो कॉपरेट है, ठीक है, कॉपरेट 1 है। और ये कौन सा है आपको बोलना इनोर है। और टोटल कितने स्टेट्स में है ये आपको बोलना 9 स्टेट्स में है। यहाँ पर आप देख सकते हो, देखो ये पोर्ट्स मैंने दिखाया आपको, मैप से आपको पता चलेगा। अगर आपके पास घर पे मैप है तो वहाँ पर Transportation का भी मैप देखना आपको, वहाँ पर आपको पोर्ट्स का भी देखना है, ठीक है। यहाँ पर देखो खंडाला देखो, यहाँ पर मुंबई पोर्ट है, जेपीएनटी है, ठीक है, मारमुगाओ भी है, न्यू मैंगलोर भी है, कोचिन भी है, चेन्नई, इनोर, विशाखापट्टनम, पारादीप, कलकत्ता, जो मैंने अभी आपको बताया है। तो मैप से ज़्यादा याद रहता है। कुछ पोर्ट्स का नाम भी बताता हूँ कौन सा कहाँ पर है, याद रखना। सबसे इंपॉर्टेंट जो है नेम ऑफ द पोर्ट और स्टेट, किस स्टेट में कौन सा पोर्ट है पूछा जाता है। पूछा जाएगा कोची पोर्ट या कोचिन पोर्ट कहाँ पर है, आपको बोलना है केरला में, ठीक। नेक्स्ट जो है तमिलनाडु, इनोर कहाँ पर है, आपको बोलना तमिलनाडु में, ठीक है। फिर पूछा जाएगा हल्दिया कहाँ पर है, आपको बोलना है वेस्ट बंगाल में। नेक्स्ट जो पूछा जाएगा कल, कलकत्ता पोर्ट कहाँ पर है, आपको बोलना है वेस्ट बंगाल में। नेक्स्ट पूछा जाएगा देखो हल्दिया और अ, कलकत्ता पोर्ट अभी मैंने देखा है दो दोनों वेस्ट बंगाल में, इसलिए मैंने बोला था ये 13 पोर्ट्स जो हैं ये, लेकिन ये 9 ही स्टेट्स में है। जो मैंने अभी आपको 13 पोर्ट्स के बारे में बताया था ये 9 स्टेट्स में, इसलिए क्योंकि एक एक स्टेट में दो दो भी हो सकते हैं, जैसे मैंने बताया आपको कि वेस्ट बंगाल में 2 हैं, ठीक है। उसके बाद गुजरात में खंडाला, याद रख खंडाला पोर्ट कंसिडर किया जाता है मोस्ट इंपॉर्टेंट पोर्ट है, हर एग्जाम में पूछा जाता है खंडाला के बारे में, पता होना चाहिए खंडाला गुजरात में होता है खंडाला पोर्ट। फिर पूछा जाएगा मैंगलोर तो सबको पता है कर्नाटक, कर्नाटका में है। नेक्स्ट जो है, ठीक है, मारमगांव याद रखना गोवा में है, इसके बारे में अभी आपको बताया, अभी बताया था आपको। मुंबई तो सबको पता है, that is in Maharashtra. Next जो है that is Jawaharlal Nehru port और नाहविया शिवा पोर्ट, याद रखना, शिवा बोलो, हाँ शिवा पोर्ट ही बोलो, सेवा पोर्ट ये महाराष्ट्र में है। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, इसका दूसरा नाम जो है नाहविया सेवा पोर्ट जो है ये महाराष्ट्र में, याद रखना इस पॉइंट को। उसके बाद जो है पारादीप जो है ये उड़ीसा में है, क्वेश्चन पूछा गया है पारादीप में एसएससी सीजीएल में। उसके बाद है ट्यूटी कोरिन, ठीक है, टूटी टूटी कोरिन जो है तमिलनाडु में, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में, देख लेना आप इस पे जो आप ये देते हो एमसीक्यूज लगाते हो। विशाखापट्टनम आंध्रा में है, याद रखना विशाखापट्टनम इंपॉर्टेंट कंसिडर किया जाता है। तमिलनाडु जो है चेन्नई में है, ठीक है, चेन्नई वाला पोर्ट जो है ये तमिलनाडु में है। एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है जो आपको याद रखना है, ये मैंने परसों बताया था, आज मैं फिर से थोड़ा रिपीट कर रहा हूँ, सोच आपके जहन में रहेगा। डेट याद रखना है आपको 1853 में, एट्टी, सॉरी, 16 अप्रैल 1853 में जो आपको पता है पहला ट्रेन निकला था, इंडिया फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन। याद रखना, क्वेश्चन पूछा जाएगा कौन सा ट्रेन था, आपको बोलना है passenger train ran between Bombay's Bori Bunder, ठीक है, स्टेशन, ठीक है, बोरी बंदर स्टेशन एंड थाने, ठीक है, कहाँ से कहाँ तक, बॉम्बे से लेकर थाने तक, इतना आपको याद रखना है। ये कौन सी ट्रेन थी, ये पहली पैसेंजर ट्रेन थी, which was dedicated by Lord Dalhousie. Question पूछेगा ऐसा कौन सा गवर्नर जनरल था जिसके टाइम पे पहली ट्रेन मूव की थी बॉम्बे टू थाने, आपको बोलना है लॉर्ड डलहौजी इसको बोलते हैं, याद रखना। The 14 carriage train was pulled by 3 steam locomotive engines, ठीक है, which were Sahib, Sind and Sultan. याद रखना तीन स्टीम इंजन्स का नाम याद रखना, इसलिए एक्स्ट्रा यहाँ पर बनता है। अगर ये ज़्यादा डीप जाएगा तो ये पूछा जाएगा कि जो पहली ट्रेन बॉम्बे टू थाने चली गई थी, ठीक है, लॉर्ड डलहौजी के टाइम पे, उसमें कितने लोकोमोटिव्स थे, आपको बोलना है लोकोमोटिव मतलब इंजन की बात की जा रही है, आपको बोलना है तीन। फिर पूछा जाएगा तीन लोकोमोटिव्स का यूज किया गया था जब ट्रेन जो है मूव कर रही थी फ्रॉम बॉम्बे टू थाने, कौन कौन सा था, किसका क्या नाम था, आपको बोलना साहिब, सिंध और सुल्तान। अब समझो पहले क्या होता है एक्चुअली, ये देखो यहाँ पर ये एक बॉक्स मैंने बना लिया, ये दूसरा मैंने बना लिया, ये तीसरा मैंने बना लिया, ये चौथा मैंने बना लिया, इस तरीके से होता क्या है, इस तरीके से होता है, ठीक है, ये ऐसे होता है और ये ऐसे धुआँ निकलता है इंजन से, ठीक है, जो भी होगा याद रखना। ये पोर्शन जो होता है, ये वाला, ये वाला पोर्शन जो होता है, इसको बोला जाता है लोकोमोटिव। याद रखना ट्रेन के केस में लोकोमोटिव बोला जाता है इंजन को, कंफ्यूज नहीं होना। ट्रेन की क्या transportation पढ़ना है, पढ़ना है आपको ये, तो लोकोमोटिव जो है ट्रेन इंजन को लोकोमोटिव बोला जाता है। और जो ये बॉक्स जो होता है ना, बोगीज, बोगीज जो होता है, ये बोगीज जो होता है, इनको हम बोलते हैं हम बोगीज इनको बोला जाता है, ठीक है। तो ट्रेन को क्या, सॉरी इसको इंजन को क्या बोला जाता है, आपको बोलना है लोकोमोटिव इसको बोला जाता है, ठीक है। और जो चलाने वाला होता है उसको बोलते हैं लोको पायलट, लोको पायलट बोलते हैं चलाने वाले को, और इंजन को लोकोमोटिव बोला जाता है, और ये बॉक्सेस जो है उनको बॉगीज बोला जाता है, ठीक है। एक और नाम भी है इसका इन बॉक्सेस का, अभी मुझे याद नहीं आ रहा है, ठीक है, आगे हम पढ़ेंगे इसको। तो याद रखना ये तीन याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो है the train travel a total of thirty question पूछा जाएगा, जो पहले बॉम्बे टू थाने चली गई थी ट्रेन, उसमें कितने, उसने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, आपको बोला thirty four kilometre distance travel किया है और फोर हंड्रेड लोगों को साथ लेकर गए थे। This passenger line was built and operated by the Great Indian Peninsula Railway. ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि इस पैसेंजर रो इसको लाइन को, ये जो लाइन बनाई गई थी किसको रेलवे के लिए, इस लाइन को किसने डेवलप किया, किस कंपनी, जैसे हम बोला कंपनी का नाम याद रखना, आपको बोलना Great Indian Peninsula Railway G I P R. इसमें सभी इस स्लाइड में कम से कम चार पांच टाइप के क्वेश्चंस इसी स्लाइड से निकल रहा है और किसी भी फॉर्मेट में क्वेश्चन पूछ सकता है। कल अगर आपको क्वेश्चन आ जाएगा फिर आप नहीं बोलना कि सर आपने ये नहीं बताया था, इसलिए मैंने इस पर ज़्यादा फोकस किया हुआ है, ठीक है। आई होप ये आपको समझ आया होगा, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया था, परसों मैंने आपको बताया था कि रेलवे जोन्स कितने होते हैं, सिक्सटीन जनरली, ठीक है। तो कुछ इन सालों में क्या हुआ था, थोड़ा सा अपडेट भी हो गया है टू थाउजेंड नाइनटीन का, वो बता दूंगा मैं कितना कौन सा क्या है, वो आपको पता होना चाहिए टोटल अभी कितने हैं, ठीक है। वो मैं लेकर आया हूँ, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जो भी इसमें करंट होता है। पहले मुझे अब स्टैटिक कंप्लीट करके करना होता है, फिर मैं जो जो इसमें चेंज होते हैं वो मैं बताता हूँ लास्ट पे, लेकिन अगर पहले ही बताऊंगा ना तो उससे एक रिदम जो है वो खत्म हो जाता है, <clears throat> याद रखना, ठीक है। एक सेकंड रुको, याद रखना ये वाला क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा रेलवे के रिलेटेड, क्योंकि रेलवे ट्रांसपोर्ट, रेलवे आपको Transportation भी पढ़ना है, ठीक है। वेल ठीक है, Lord Dalhousie is known as the father of Indian railway. याद रखना फादर ऑफ इंडियन रेलवे कौन सा आपको बना, लॉर्ड डलहौजी। उसी के टाइम पे फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन निकल गई थी। The first passenger train in Indian history ran between Bombay to Thane in eighteen fifty three, और उसका नाम क्या आपको बोलना है, वो विवेक एक्सप्रेस, ठीक है, सॉरी ये आपको नाइनटीन फिफ्टी थ्री। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है, जो लॉन्गेस्ट रनिंग ट्रेन जो है अभी, जो आपको याद रखना, लॉन्गेस्ट रनिंग ट्रेन का नाम पता होना चाहिए, Vivek Express from Dibru to Kanyakumari is the longest running train in India. Longest running train, सबसे लंबी ट्रेन कौन सी है इंडिया में, आपको बोलना है विवेक एक्सप्रेस। जहां पर भी लिखा होगा जो कहां से कहां तक है ये लॉन्गेस्ट ट्रेन, आपको बोलना है, ठीक है, डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक ये ट्रेन जाती है, दैट मीन्स ये लॉन्गेस्ट ट्रेन का कंसिडर किया। क्वेश्चन पूछा जाएगा ऐसा कौन सा एक्सप्रेस है जिसको कंसिडर किया जाता है longest railway train in India, आपको बोलना है विवेक एक्सप्रेस, ठीक है। फिर पूछा जाएगा आपको कि फादर ऑफ इंडियन रेलवे कौन सा, आपको बोलना लॉर्ड डलहौजी। फिर पूछा जाएगा फर्स्ट ट्रेन फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन कब कहाँ से कहाँ ट्रेवल, आपको बोला बॉम्बे टू थाने में। क्वेश्चन पूछा जाएगा किस साल में, आपको 1853 में। फिर पूछा जाएगा कि सबसे विवेक एक्सप्रेस जो ये कौन से, आपको बोला ये लॉन्गेस्ट रनिंग ट्रेन है। क्वेश्चन पूछा जाएगा विवेक एक्सप्रेस कहाँ से कहाँ तक मूव कर ट्रेवल करते हैं, आपको बोलना है ये होता है डिब्रूगढ़ से लेकर कन्याकुमारी तक। यहाँ पर जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, Indian railway has having 18 zones, अभी एट प्रेजेंट 18 जोन्स हैं इंडियन रेलवे के, एंड 68 डिविजन्स। मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है 68 डिविजन्स हैं। कितने डिविजन्स हैं? 68 डिविजन्स हैं। अभी बताऊंगा किस तरीके से। इंडियन रेलवे जो है इसके 18 जोन्स हैं और 68 डिविजन्स हैं in total, including the last one south coastal railway zone. Last one जो है वो साउथ, एक बार याद रखना, ठीक है। 68 डिविजन्स हैं, लेकिन इसमें से लास्ट वाला कौन सा आपको बोलना south coastal railway zone with its headquarter at Visakhapatnam. इस साउथ कोस्टल रेलवे जोन का विशाखापट्टनम में हेडक्वार्टर है। In each division we have DMR, divisional railway manager. Her division में एक मैनेजर होता है जिसको बोलते हैं हम divisional railway manager, who is the head reports, who is the head reports to GM. ये जनरल मैनेजर को क्या करता है, रिपोर्ट करता है। याद रखना है हर एक डिवीजन का एक हेड होता है जिसको बोलते हैं divisional, divisional railway manager, who is the head reports to general manager, report करता है जनरल मैनेजर को। आई होप आपको ये समझ आया होगा। अब कौन कौन सा रेलवे है ये आपको पता होना चाहिए, किसका कहां पर हेडक्वार्टर है, क्वेश्चन पूछा जाता है। सेंट्रल रेलवे कोड सीआर, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है। सेंट्रल रेलवे को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, किस कोड से, आपको बोला है सीआर कोड से। हेडक्वार्टर इसका कहां पर, आपको बोला है मुंबई में। हम्म, उसके बाद कोंकण रेलवे, कोंकण रेलवे इसका हेडक्वार्टर, इसको के आर से रिप्रेजेंट करना है, ठीक है, करना के आर याद रखना, कोंकण रेलवे के आर, के होता है कोंकण, आर होता है रेलवे। नवी मुंबई, एक होता है मुंबई, दूसरा होता है नवी मुंबई, इसमें कंफ्यूज नहीं होना। उसके बाद है एक और northern railway, northern railway N R याद रखना, हेडक्वार्टर दिल्ली में है। उसके बाद एक और है नॉर्दर्न सेंट्रल, देखो ये नॉर्दर्न रेलवे है लेकिन ये सेंट्रल रेलवे है, एनसीआर जिसको बोलते हैं हम, नॉर्दर्न सेंट्रल, ये प्रयागराज, याद रखना इस चीज को। उसके बाद जो है एक और है नॉर्थ ईस्टर्न, देखो north eastern, north eastern railway N E R, ये गोरखपुर में है। नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर रेलवे याद रखना एन एफ आर, ये मालागांव गुवाहाटी में है। उसके बाद north western railway N W R Jaipur में है, मतलब राजस्थान की बात कर रहा है। ईस्टर्न रेलवे ई आर की बात करेंगे, ये कोलकाता में, फेयर लाई प्लेस जो है वहां पर है, ठीक है। उसके बाद ईस्ट सेंट्रल रेलवे की बात करेंगे हाजीपुर में, ई सी आर जिसको बोला जाता है। उसके बाद ईस्ट कोस्ट रेलवे, देखो ई ईस्ट सेंट्रल रेलवे, दोनों ईस्ट सेंट्रल रेलवे ई सी आर है और ईस्ट कोस्ट रेलवे भी ई सी आर आना चाहिए, लेकिन कोस्ट के लिए पहले दो लिए गए सी ओ, तो इसलिए यहाँ पर सी ओ और ये भुवनेश्वर में है, ठीक है।
उसके बाद जो है दैट इज़ साउदर्न रेलवे, याद रखना चेन्नई में, एस आर जो है, ठीक है, शाहरुख खान जिसे एस आर बोलते हैं, शाहरुख खान चेन्नई में। उसके बाद साउदर्न सेंट्रल रेलवे, याद रखना एस सी आर, ये सिकंदराबाद। उसके बाद साउदर्न कोस्टल रेलवे, ये कहाँ पर है? ये विशाखापट्टनम। साउदर्न ईस्टर्न रेलवे, ठीक है, आपको बोलना है ये कहाँ पर है? कलकत्ता में, गार्डन रीच जहाँ पर है। उसके बाद जो है southern east, south east central railway, ठीक है, ये बिलासपुर में। साउथ वेस्टर्न रेलवे ये हुबली में है। कोड भी आपको याद रखना है क्योंकि पूछ सकते हैं। वेस्टर्न रेलवे जो है ये मुंबई में है, ठीक है। चर्च गेट याद रखना, चर्च गेट सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद वेस्टर्न सेंट्रल रेलवे जो है दैट इज जबलपुर, ये आपको याद रखना है। एक और कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट जो है जो आपको याद रखना है, Kolkata metro is also a division of India. Question याद रखना कि कोलकाता मेट्रो जो है ये भी कंसिडर किया जाता है एक डिवीजन में। तो मैंने बोला था 68 डिवीजन से, उसमें से कोलकाता मेट्रो भी कंसिडर किया जाता है। कौन सा? रेलवे डिवीजन। रेलवे, ठीक है, is also a division of Indian railway, ठीक है, Indian railway headquarter in Park Street. याद रखना कलकत्ता मेट्रो जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर आपको? पार्क स्ट्रीट में। Calcutta, Calcutta making Calcutta the city which most number of zonal headquarters of India. Question पूछा जाएगा इंडिया में ऐसी कौन सी सिटी है जहां पर जोनल हेडक्वार्टर सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहा है, नंबर में ज़्यादा है। आपको बोलना है ये है जो है वो कलकत्ता है। कलकत्ता एक ऐसी सिटी है जहां पर large number of headquarters railway के देखने को मिल रहे हैं। जोनल हेडक्वार्टर सबसे ज़्यादा कलकत्ता में है। ये भी एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। आई होप आपको ये पूरा समझ आया होगा जो भी मैंने आपको बताया है यहाँ पर, ठीक है। ये यहाँ पर रेलवेज का दिया हुआ है किस किस लोकेशन पे क्या क्या है, ये आप मैंने आपको पूरा कंप्लीट किया है, आपको ये पूरा याद रखना है, ठीक है। याद रखना साउदर्न जो है सबसे लास्ट वाला जो था वो साउदर्न कोस्टल रेलवे 2019 में इसको एस्टेब्लिश किया गया, और कलकत्ता मेट्रो जो था 2009 में, इससे पहले थे 16 और उसके बाद 2009 में कलकत्ता मेट्रो रेलवे याद रखना, और 2019 में कौन सा था, सेवनटीन कब आया था, ये वाला 17 था, ये वाला 18 था, 2019 में साउदर्न। क्वेश्चन पूछा जाएगा सबसे लास्ट जोन जो 2019 में बना है वो कौन सा था, आपको बोलना south coast railway. Kolkata metro की अगर बात करें आपको बोलना 2009 में, मतलब 10 साल के बाद ये आया था एटीन वाला। तो यहाँ पर ये है सोर्स का international journal of energy development and research, यहाँ से आपको पता चलेगा। तो आई होप आपको ये पूरा सेशन कंप्लीट हुआ है, ये आपका TRANSPORT AND COMMUNICATION कंप्लीट हो गया है। जितने भी मैंने 3 लेक्चर्स बोले इसमें मोर देन सफिशिएंट कंटेंट है, हर एक चीज़ मैंने प्रोवाइड किया है। बस आपको एक्स्ट्रा चीज़ अफोर्ड क्या करना, आपको शॉर्ट नोट्स आप बना ले, एक पेज में सारा कुछ डाल दो, फिर 2-3 बार रिवाइज कर लो, आपका TRANSPORT AND COMMUNICATION फुल फ्लैश तरीके से मैंने कवर करके दिया है। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करो कि ये सेशन परफेक्ट रहा आपके लिए। उसके बाद कल जो मैं स्टार्ट करने वाला हूँ वो क्रॉप्स में स्टार्ट करूँगा, इंडिया के क्रॉप्स और जम्मू कश्मीर के क्रॉप्स साथ में ही करा दूंगा उसके साथ, सो दैट आप कंफ्यूज नहीं हो जाओगे। Thank you so much for watching me.